दोस्तों मैं पहले ही आपको क्लियर कर देना चाहूँगा, हमारे नंबर पे यहाँ पे 5G सर्विस एक्टिवेटेड है, unlimited 5G data, जैसा कि आप लाइव देख पा रहे होंगे। ठीक
दोस्तों, एयरटेल के नंबर पे हम 5G activate कैसे करें, क्योंकि यहाँ पे ना बहुत सारे लोगों के मन में कन्फ्यूजन था कि 2023 में ये सर्विस बंद कर दी जाएगी, लेकिन नहीं, एयरटेल का मानना है जब तक हर एक एरिया में इनका 5G सर्विस लॉन्च नहीं कर दिया जाता है तब तक यह देते रहेंगे। वो भी इसलिए दे रहे हैं क्योंकि जियो की यह सोच है, इसलिए एयरटेल को भी यह सोच रखना पड़ रहा है। लेकिन एयरटेल में एक समस्या यह आ रही है कि यहाँ पे हमारे जितने सारे भाई बहन हैं ना, सभी लोग यहाँ पे इसका लाभ नहीं ले पा रहे हैं। जियो वाले ले रहे हैं, जान रहे हैं जियो वालों को क्या करना पड़ रहा है, मात्र 2 से 3 स्टेप में वो एक्टिवेट कर ले रहे हैं और उनकी सर्विस लॉन्च हो जा रही है, चलने लग रही है 5G फ्री वाला। लेकिन एयरटेल में 6 से 7 स्टेप में इसे एक्टिवेट करना पड़ रहा है और इसके बाद इनका term and condition, term and condition भी इन लोगों ने लॉन्च कर दिया है, जिसके वजह से हम लोगों को सर्विस एक्टिवेट करना थोड़ा सा कठिन हो जा रहा है। और वोडाफोन आइडिया के यूजर को भी खुशखबरी है, कुछ क्षेत्रों में वोडाफोन आइडिया ने भी 5G सर्विस लॉन्च कर दी है, वहाँ पे फ्री में यह सेवा दे रहे हैं। यदि आप वोडाफोन आइडिया के कस्टमर हैं तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, उस पर मैं वीडियो बना दूंगा। वैसे प्रेजेंट में हम लोग इस वीडियो में सीखेंगे कि एयरटेल की 5G सर्विस को हम कैसे एक्टिवेट करें अपने नंबर पे और अपना इंटरनेट वगैरह हम बिल्कुल मुफ्त में चलाएं, लेकिन नए टर्म एंड कंडीशन जो 2024 में आए हैं उसको फॉलो करते हुए ही हमको एक्टिवेट करना पड़ेगा। यह सब कुछ सिखाऊंगा, बहुत अच्छे से लाइव आपको एक्टिवेट करके दिखाऊंगा। जैसा कि आपने शुरू में ही देख लिया मैं इसका लाभ ले रहा हूँ, तो आपको भी लाभ दिलवा के रहूँगा और वह हर एक स्टेप बताऊंगा जो 6 से 7 स्टेप है। यदि आप ऐसे करेंगे ना तो 100% आपकी 5G activate हो जाएगी और आपको उसका लाभ मिलने लगेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, पूरा वीडियो देखिएगा, बहुत अच्छे से आपको सिखाएंगे और हाँ, इनकी नई वाली पॉलिसी भी आपको ज़रूर बताएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आप देख रहे हैं Androidjunction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। लाइव स्क्रीन पर चलते हैं और फिर सीख लेते हैं ना दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है।
दोस्तों मैं लाइव स्क्रीन पे आ गया हूँ, आइए बताते हैं आपको कि कैसे आप यहाँ पे जो एयरटेल की 5G है ना उसको कैसे एक्टिवेट करेंगे, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों पहले ही क्लियर कर देना चाहूँगा कि आपके पास 5G डिवाइस होना अनिवार्य है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोग 5G मोबाइल फ़ोन में एक्टिवेट कर ले रहे हैं अपना सारा सर्विस, फिर 4G वाले मोबाइल में डाल के चलाने का प्रयास कर रहे हैं, तो उनका 100% श्योर है कि नहीं चलेगा। नंबर टू कंडीशन यह आता है कि आपके मोबाइल नंबर पर दो सौ उनतालीस रुपये या फिर उससे ऊपर का रिचार्ज होना ज़रूरी है। इससे ऊपर का रिचार्ज रहेगा तभी आप पर वर्किंग होगा, नहीं होगा तो नहीं होगा। और यदि दो सौ उनतालीस मतलब मिनिमम दो सौ उनतालीस का रिचार्ज होना चाहिए, उससे ऊपर जितने का भी हो। यदि इतना सारा कुछ आप फुलफिल करते हैं तो अब आइए आपको सेटिंग की तरफ ले चलते हैं। आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आ जाना है। जैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग पर आ जाएंगे तो बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। यहीं पर एक ऑप्शन होगा मोबाइल नेटवर्क के नाम से, तो इसी पर आपको क्लिक करना है।
जैसे क्लिक करेंगे आप यहाँ पे तो आपको अपने एयरटेल वाले नंबर पर क्लिक कर देना है, ठीक है। मैंने अपने एयरटेल वाले नंबर पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहीं पर एक ऑप्शन होगा वोल्टी कॉल्स का। यदि ऐसा ऑप्शन है वोल्टी के नाम से या फिर एल टी ई के नाम से, इसे चालू कर लीजिएगा, ठीक। चालू करने के बाद यहीं पर एक ऑप्शन होगा प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप का। तो प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप पे क्लिक करके सबसे टॉप पे जो ऑप्शन है five G, four G, three G, two G auto, इस पर क्लिक कर लेना है। अब इस पर क्लिक करने के बाद यहीं पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एक्सेस पॉइंट नेम्स का। आपको एक्सेस पॉइंट नेम्स पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर एक काम आपको यह कर लेना है कि ऊपर थ्री डॉट है, इस पर क्लिक करके और रीसेट एक्सेस पॉइंट कर देना है। नहीं तो कहीं नीचे भी रीसेट का ऑप्शन आएगा तो क्लिक करके रीसेट एक्सेस पॉइंट, दोबारा से रीसेट एक्सेस पॉइंट पे क्लिक कर दीजिएगा तो सारी सेटिंग आपकी नई वाली रिसीव हो जाएगी, पुरानी वाली हट जाएगी। अब इतना करने के बाद आपको आना है गूगल के प्ले स्टोर में और यहाँ से आपको सर्च करना है थैंक्स, ठीक है। जैसे थैंक्स लिख के सर्च करेंगे तो एयरटेल की थैंक्स वाली एप्लीकेशन ही यहाँ पर आएगी, ठीक है। इसमें कुछ भी अपडेट दिखे ना तो तुरंत आपको इस ऐप को अपडेट कर लेना है, ठीक है। और यदि पहली बार आप डाउनलोड कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आप डाउनलोड कर लीजिएगा, लेकिन यदि आप पहले से यूजर हैं तो इसमें कोई अपडेट आई है तो अपडेट करना अनिवार्य है। मेरी भी ऐप अपडेट हो रही है, अपडेट हो जाने के बाद पूरी सेटिंग आपको बताता हूँ कैसे। ऐप अपडेट हो चुकी है, हम ओपन करेंगे और ओपन पहली बार आप करेंगे तो आपका मोबाइल नंबर मांगा जाएगा और आप आ, के नंबर पे ओटीपी आएगी। ओटीपी आप भर देंगे तो इसमें लॉगिन हो जाएंगे। जब आप इसमें लॉगिन हो जाएंगे तो लॉगिन हो जाने के बाद कुछ ऐसा पेज आपके सामने शो होगा। तो जैसे ही आप नीचे की तरफ स्लाइड करेंगे यहाँ पे तो साफ साफ एक ऑप्शन यहाँ पे आपको मैं जूम करके दिखाना चाहूँगा, लिखा हुआ आ रहा है five G plus claim unlimited five G data, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। यही ऑप्शन आना ज़रूरी है आपके फ़ोन में और जैसे जैसे मैंने कहा है यदि वैसे आप करेंगे ना तो हंड्रेड परसेंट ये ऑप्शन आ जाएगा। यह ऑप्शन आने के बाद इसी ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे लोडिंग करेगा और आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन शो हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। यहीं पर एक ऑप्शन होगा और जैसा कि देख सकते हैं unlimited five G data, unlimited five G data charging zero rupees. नीचे स्पेसिफिकेशन आपको शो हो जाएगा। स्पेसिफिकेशन एक एक पॉइंट मैं पढ़ के क्लियर कर रहा हूँ, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। जैसा कि साफ साफ लिखा है, this is an introduce offer our customer to experience high speed five G data. यह कह रहे हैं कि यह सर्विस हम अपने ग्राहकों को एक्सपीरियंस के लिए दे रहे हैं फाइव जी डेटा फ्री में, ठीक है। नीचे एक ऑप्शन आ रहा है unlimited five G data is over and above your plan limit. यह साफ साफ कह रहे हैं, इनका अपडेट हो गया है कि मतलब जैसे आप मान लीजिए डेढ़ जी बी पर डे वाला प्लान रिचार्ज करवाए हैं तो जब डेढ़ जी बी डेटा खत्म हो जाएगी तब जाके फाइव जी वर्क करेगा, ये साफ साफ बता दे रहे हैं। देखिए भाई कुछ भी फेक नहीं रहेगा, सारा कुछ जो भी रहेगा रियल रहेगा।
तीसरा नंबर है unlimited 5G data can only be used in 5G network area. यह भी इनका पॉइंट है कि जब आपके एरिया में 5G network रहेगा तभी ये सर्विस का लाभ आप ले पाएंगे। तो कैसे आप पता करेंगे कि आपके एरिया में 5G है कि नहीं है, मैं अभी आगे बता दूंगा वो भी ट्रिक आपको, ठीक ना। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है this offer is available for all prepaid customer on unlimited recharge starting from 239। जैसा कि मैंने पहले ही कह दिया कि दो सौ उनतालीस या फिर इससे ऊपर का रिचार्ज रहेगा तभी आप इसका लाभ ले पाएंगे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। नीचे ऑप्शन है this offer is available for all postpaid customer. ये कह रहे हैं कि हमारे सभी पोस्टपेड कस्टमर के लिए यह ऑफर है। तो चलिए पोस्टपेड के लिए कोई दिक्कत नहीं, लेकिन प्रीपेड वालों के लिए इतना सारा ऊपर जो यह दिए हैं मेनू, इसे आ, मतलब फॉलो करना ज़रूरी है। अब आइए मेन पॉइंट पे आते हैं। इतना कुछ पढ़ने के बाद बस आपको क्लेम नाउ की यहाँ पे नीचे एक बटन है, इसी पे दबा देना है। जैसे दबा देंगे यह सर्विस एक्टिवेट कर दी जाएगी आपके नंबर पे। मैंने दोस्तों ऑलरेडी एक्टिवेट कर लिया, इसलिए मैं वहाँ पे क्लेम नाउ पे नहीं दबाया हूँ। वह आखिरी स्टेप है, बस उस पर दबाएंगे आपकी सर्विस क्लेम्ड हो जाएगी। और मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, आपको दिखाना भी चाहूँगा। जैसा कि ऊपर मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करता हूँ प्रीपेड वाले पे, ठीक है। और जैसे क्लिक करूँगा, क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा। और जब हम नीचे की तरफ स्लाइड करते हैं यहाँ पे, तो आप साफ साफ देख पा रहे हैं कि 5G unlimited data हमारे नंबर पर एक्टिव है, जो यहाँ पे 8 मार्च 2024 को एक्सपायर होगा। तो साफ साफ आप देख पा रहे हैं कि मेरे में सर्विस एक्टिवेटेड है। आप में भी जब एक्टिवेट हो जाएगी तो ऐसे ही दिखाने लगेगी जैसा कि आप मेरे पर देख पा रहे हैं, ठीक ना। तो दोस्तों इस तरीके से आप एक्टिवेट कर लेंगे। आपको क्लियर करना चाहूँगा कि कैसे आप पता करेंगे कि आपके एरिया में 5G network है कि नहीं है। इसके लिए आपको एयरटेल के कस्टमर केयर को कॉल करना है एक सौ अंठानवे पर और उनसे बोलना है कि सर हमारे एरिया में 5G network है कि नहीं है। तो बोलेंगे आप अपना पिन कोड बताइए, तो आप अपने एरिया का पिन कोड बता दीजिएगा, वो बता देंगे कि सर्विस आप में है कि नहीं है आपके क्षेत्र में। नंबर यहाँ पे आखिरी स्टेप आपको क्लियर करना चाहूँगा कि जैसा कि नया इन लोगों ने अपडेट क्या लाया है। अपडेट यह है कि यदि आप अपने मोबाइल में 5G data का लाभ ले रहे हैं और अपने मोबाइल में हॉट स्पॉट चालू करके किसी और के मोबाइल को कनेक्ट कर दे रहे हैं, तो उस सिचुएशन में लोग डिडक्ट कर लेते हैं और आपकी सर्विस को कर देते हैं बंद। तो इस बात का भी ध्यान देना आपको बहुत ज़रूरी है। नंबर टू कंडीशन यह है कि जैसे 2023 में हम लोगों को unlimited 5G data मतलब महीने भर यूज़ करो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अब लिमिट लग गई है। लिमिट यह लगी है कि एक महीने में मैक्सिमम आप ना तीन सौ तीन सौ जी बी डेटा तक ही यूज कर सकते हैं एक महीने में। तो मतलब तब भी लिमिट लग गई, लेकिन तब भी काफ़ी है, दस जी बी रोज़ाना कम से कम है, तब भी हम लोग अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं। तो इतना सारा कुछ आपको मिल जा रहा है, जैसा कि मैंने आपको दिखा दिया सारा कुछ लाइव। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो सपोर्ट करिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।